ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर होम्योपैथिक के अंदर एक बायोकेमिक दवा जिसका नाम है कैलकेरिया फ्लोर। कैलकेरिया फ्लोरिका भी कहते हैं और कैलकेरिया फ्लोर भी कहते हैं। ये सिक्स अक्स में सबसे अच्छा काम करती है या फिर शरीर के अंदर अगर बड़ी गिठाने हो या और हो तो इसका प्रयोग 200 और 1000 पोटेंसी में भी कर सकते हैं। कैलकेरिया फ्लोरिका गांठों का तो दुश्मन है, शरीर में कहीं भी गांठ या कोई इस तरह की है उनका तो ये दुश्मन है, उनको तो साफ कर देता है। अब मैं इसके गुणों से आपको परिचित कराता हूँ। कैलकेरिया फ्लोरिका का इस्तेमाल हड्डियों पर और गिल्टियों पर खास तरह से होता है। इस औषधि से गले के अंदर तक की गिल्टियाँ ठीक हो जाती है। इसके अलावा घुटने के नीचे का वह फोड़ा जिसमें रेशे भरे होते हैं के सही हो जाने के बाद टांग टेढ़ी मेढ़ी होने पर भी इससे सीधी हो जाती है। विभिन्न लक्षणों के आधार पर कैलकेरिया फ्लोर का उपयोग करना चाहिए। जैसे सिर के लक्षणों के अंदर अजीब अजीब सी आवाज़ें गूंजना, खोपड़ी पर सख्त मांस का बढ़ना, खोपड़ी पर सख्त किनारे वाले जख्म बन जाना आदि सिर के रोगों में कैलकेरिया फ्लोर का प्रयोग करना चाहिए। आंखों के लक्षणों में अजीब अजीब सी चीज़ें नाचना, पलकों में जलन होना, मोतियाबिंद, ये मोतियाबिंद को भी काटती है। आंख की श्लेष्मिक झिल्लियों की रसोलियाँ होना आदि आँखों के रोगों में ये लाभदायक है। कान के रोगों के अंदर कान में मेल भर जाना, कम सुनाई देना, कानों में घंटियों के बजने जैसी आवाज़ आना, कान के बीच के हिस्से में मवाद का बहना आदि कान के रोगों में कैलकेरिया फ्लोर लाभदायक है। नाक के रोगों में सूखा जुकाम होना, नाक से बहुत ज़्यादा मात्रा में बदबूदार गाढ़ा सा हरे और पीले रंग का स्राव होना, नाक में पपड़ी जमने के कारण नाक में जलन होना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर लाभ करता है। चेहरे के लक्षणों में गाल पर दर्द के साथ सूजन आना, दाना, दांत में दर्द होना, जबड़े की हड्डी में सूजन आना आदि लक्षणों में रोगी को कैलकेरिया फ्लोर देना चाहिए। मुंह के लक्षणों में मसूड़ों में फोड़ा होने के साथ साथ जबड़े का सूज जाना, जीभ का कटना फटना, जीभ में जलन के बाद सख्ती आना, दांतों का ढीला पड़ जाना, किसी किसी चीज़ को खाते ही दांत में दर्द होना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर का सेवन करना चाहिए। गला, गले के यानी कि कंठ के रोगों में गले में दर्द और जलन होना, जिसे ठंडी चीज़ें पीने से परेशानी होती है और गर्म चीज़ों के सेवन से आराम मिलता है। आवाज़ की नली में गुदगुदाहट होना, काक लक ढीला हो जाना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर लाभदायक है। मल और मलद्वार के लक्षणों में गठिया के रोगियों को दस्त लगने पर मलद्वार में खुजली होना, खूनी बवासीर, भीतरी बवासीर या बादी बवासीर के साथ कमर में दर्द होना, जो अक्सर त्रिकास्थि पर पहुँच जाता है, कब्ज होना, नीचे की आंतों में बहुत ज़्यादा गैस इकट्ठी होना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोरिका का प्रयोग करना चाहिए। इसके रोगी के मन के जो लक्षण हैं, हर समय किसी गहरी सोच में डूबे हुए रहना, किसी से बातें न करना, किसी न किसी अनिष्ट का डर डगे लगे रहना आदि मानसिक रोगों में, यानी कि ये एंजाइटी में भी काम करता है। पुरुषों से संबंधित लक्षणों के अंदर अंडकोशों में पानी भरना, अंडकोशों का सख्त हो जाना आदि पुरुष रोगों के लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर औषधि सेवन कराना लाभदायक रहता है। सांस से संबंधित लक्षण में गले में जलन होना, खांसी के साथ पीले रंग का बलगम छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में आना, लगातार होने वाली खांसी आदि सांस के रोगों के लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर लाभ करती है। कमर में पुराना दर्द होना जो चलते फिरते समय और बढ़ जाना, बच्चों में हड्डियों के रोग होने के साथ साथ जांघ की हड्डी का बढ़ जाना, पीठ के नीचे के हिस्से में दर्द होना, जलन होना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर का प्रयोग होना चाहिए। शरीर के बाहरी अंगों में हाथ की कलाई के पीछे के हिस्से के हाँ हाथ की कलाई के पीछे के हिस्से में अंदर की ओर फोड़ा होना, हाथ की उंगलियों के जोड़ों में गठिया जैसी वृद्धि, हाथ की उंगलियों की हड्डियों में फोड़ा होना, घुटनों के जोड़ों की श्लेष्मिक कला की पुरानी जलन आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर का प्रयोग करना चाहिए। नींद के लक्षणों में साफ तौर पर सपने आना जिसमें किसी भयंकर संकट आने की संभावना होती है। नींद पूरी होने के बाद भी शरीर का टूटा टूटा सा लगना।
ऐसे लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर लाभदायक है। चर्म रोगों के अंदर त्वचा का सफ़ेद हो जाना, हथेलियों पर दरारें पड़ना, त्वचा का सख्त होना, पुराने नासूर जिनमें गाढ़ी नीले रंग की पीप निकलती रहती है, जख्म के किनारे सख्त और उठे हुए रहते हैं, स्त्रियों के स्तनों में गांठें होना, ग्रंथियों का कठोर हो जाना, मांस का बढ़ना आदि लक्षणों में कैलकेरिया फ्लोर लाभ करती है। आराम करते समय रोग बढ़ता है, मौसम के बदलने पर रोग बढ़ता है, आराम मिलता है गर्मी तथा गर्म सिकाई करने से। इसकी बराबर की दो दवाइयाँ हैं कैलकेरिया फ्लोरिका की तुलना आप कोनियम से कर सकते हैं, क्योंकि कोनियम की जो गिठाने होती है वो पत्थर की तरह सख्त होती है और कैलकेरिया फ्लोर की जो गिठाने होती है वो उतनी सख्त नहीं होती। तो अगर आपको जहाँ गिठानों का इलाज करना है, मान लीजिए किसी बहन बेटी के स्तन में सख्त गांठ है तो कोनियम मैकुलेटम का प्रयोग करना चाहिए और उसके साथ के अंदर कैलकेरिया फ्लोर बारह अक्स पोटेंसी में दिन में तीन बार तीन तीन टिकिया साथ में देने से जो गांठ है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी, अंदर के अंदर ही पिघल जाएगी। तो ये कैलकेरिया फ्लोर गले की गांठें और शरीर में जहाँ भी कहीं गांठें हैं, एक बात मैं बता देना चाहता हूँ कि जो लिपोमा की गांठें होती है, पूरे शरीर के अंदर गांठें होती है। मेरे पास कहीं ऐसे व्हाट्सएप आते हैं तो वो इसका इलाज पूछते हैं, तो मैं कह देता हूँ कि तुम्हें कोई तकलीफ़ देती है क्या? क्या नहीं। तो मैंने कहा इसको अपने दिमाग से निकाल दो और इनके साथ छेड़छाड़ न करो, क्योंकि लिपोमा की जो गांठें होती है वो एक नहीं होती, शरीर में प्राय सब जगह होती है, हाथ में, पाँव में, छाती में, पैर में, ऐसे थोड़ी थोड़ी लिप लिप सीख होती है। तो उसके अंदर अगर मान लो ऐसी दवाओं का अगर प्रयोग किया तो ये दवाइयाँ अंदर जाकर के और उनको एग्राविट करेगी। तो पूरे शरीर के अंदर अगर कोई दो चार गांठें फूल गई है तो लेने के देने पड़ जाएँगे, साफ सफाई करो और करो। तो लिपोमा की गांठें जो तकलीफ देती ही नहीं है तो उनके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, ऐसा मेरा खुद का सोचना है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप ऐसा ही करें, आप अपने डॉक्टर से एडवाइस कर लें। कैलकेरिया फ्लोर, इसको जहां आपके शरीर के अंदर गुमड़ा या फोड़ा या गांठ ऐसी हाथ पे या और अन्य जगह पे होता है तो एक हज़ार पोटेंसी के अंदर दिन में तीन खुराक लें, अगले दिन कोई दवा नहीं लें, उसके अगले दिन फिर तीन खुराक लें। इसी के अंदर है वो गांठ या तो फूट जाएगी या बैठ जाएगी। गले की गांठों को भी ये ख़त्म कर देता है। यानी कि कैलकेरिया फ्लोरिका सिक्स अक्स बारह अक्स किसी होम्योपैथिक दवा के साथ में आप दें और इसको सेपरेट अकेला ही काम में लेना है तो इसको एक हज़ार से कम में काम में नहीं लें। इस दवा का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, क्योंकि बिना किसी कारण तो आप लेंगे नहीं, आपके कहीं ना कहीं गांठ है, दर्द कर रही है तभी लेंगे। तो अगर कोई <clears throat> सही कारण की वजह से, <clears throat> मेरा मतलब है कि तकलीफ़ की वजह से अगर नहीं लेगा हाई पोटेंसी, तो ये दवाइयाँ किस काम की है। वैसे कोई आदमी पागल नहीं कि कोई छोटी मोटी फुंसी होती है हज़ारों पोटेंसी खा जाता है, ऐसा करना ठीक नहीं। आपको लगे कि भी ये गांठ है यहाँ पे एक ही है पूरे शरीर के अंदर या यहाँ गले में एक ही गांठ है, तो आप एक हज़ार पोटेंसी का निसंकोच होकर के प्रयोग कर सकते हैं। या तो मुझसे पूछें या अपने डॉक्टर से एडवाइस कर लें। कैलकेरिया फ्लोर जो बायोकेमिक होते हुए जब एक हज़ार और दो सौ पोटेंसी में पहुंचती है तो बड़ी ही शक्तिशाली दवा हो जाती है। ये कोनियम के सदृश दवा, यानी कि गिठानों को सही करने में, बहन बेटियों को।
ब्रेस्ट के अंदर गांठ होना, यूटरस के अंदर गांठ होना, उस तक को भी करती है। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ का ध्यान रखो कि लेडी डॉक्टर यूटरस के अंदर जो गांठ होती है उसका चेकअप कर लेती है। तो ऐसा सब्जेक्ट आ जाए तो लेडी डॉक्टर को ही सुपर्द करना चाहिए, बहन बेटियों को आपको दखल अंदाजी न देना चाहिए। और कोई उपाय अगर नहीं है तो फिर आप कोनियम और कैलकेरिया फ्लोर इनका प्रयोग कर सकते हैं। ये दोनों दवाइयाँ सख्त गिठानों को बिल्कुल साफ करती है, यकीन होना चाहिए। और दूसरी बात, जहाँ गुमड़े, जहाँ गांठें, जहाँ गिठाने, इस तरह की जो चीज़ों का इलाज जहाँ करना है या कराना है तो आप खुद इसके अंदर अपने पंचायत न करके अपने डॉक्टर की एडवाइस से करें, क्योंकि ये एक नाजुक मामला है। Thanks.